क्या दोस्तों आप भी my11circle में bank account add करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि my11circle में bank account kaise add करते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे my11circle में bank account add कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों my11circle में bank account add करने के लिए सबसे पहले आपको my11circle के ऐप को ओपन करना पड़ेगा। तो ये रहा my11circle का ऐप, सिंपल से इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। my11circle के ऐप के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी हमारा my11circle का ऐप ओपन हो चुका है। my11circle app open होने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे bank account add करेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे मोर का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इधर मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉल का, तो आपको सिंपल से विड्रॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। विड्रॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद इसमें ही आपको एक रिक्वेस्ट विड्रॉल का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको रिक्वेस्ट विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने पहली बार my11circle में अकाउंट बनाया है तो सबसे पहले आपको केवाईसी करनी पड़ती है। अगर आप केवाईसी नहीं करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नहीं आने वाला है। अगर आप केवाईसी करेंगे तो ही आप my11circle में bank account add कर सकते हो। तो दोस्तों जब आप केवाईसी करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर bank account का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको bank account पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें पहला ऑप्शन आपको मिलेगा एंटर अकाउंट नंबर का, जिसमें दोस्तों आपको अपनी bank account का नंबर एंटर करना है। और याद रहे जिस भी नाम से आपने यहाँ पर अकाउंट बनाया होगा वही bank account आपको यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे री एंटर अकाउंट नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो जो ऊपर आपने अकाउंट नंबर डाला है वही आपको री एंटर अकाउंट नंबर पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च बाय आईएफएससी का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, तो दोस्तों आपके बैंक का आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर डाल देना है। आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ पर सर्च बाय बैंक नेम का एक ऑप्शन मिलेगा और इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, बैंक नेम का और ब्रांच नेम का। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी जो भी बैंक होगी वो बैंक का नाम आप बैंक नेम में डाल देंगे। उसके बाद ब्रांच नेम में आपको अपनी बैंक का ब्रांच नेम डालना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं फटाफट ये अकाउंट यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ पहले तो। तो दोस्तों अभी मैंने यहाँ पर मेरे अकाउंट की सारी डिटेल को फिल कर दिया है। अकाउंट डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से इधर सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ बैंक आ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपने जिस भी बैंक की डिटेल डाली है उस बैंक को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने ये वाला बैंक डाला था, तो इधर सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर मेरा bank account add हो जाएगा। Bank account add होने के बाद यहाँ पर नीचे आपको सेव का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके बैंक में जो भी नंबर होगा उस नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर ओटीपी में डालना पड़ेगा। तो हमें ओटीपी आ चुका है, तो हम यहाँ पर सिंपल से हमारे बैंक का जो भी ओटीपी है वो फिल कर देंगे। तो दोस्तों अभी मैंने यहाँ पर मेरे बैंक का ओटीपी डाल दिया है। बैंक ओटीपी डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, इधर वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देंगे।
वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपका bank account ऐड हो जाएगा my11circle app में। और दोस्तों जब भी आप विड्रॉल लेना चाहते हो, सिंपल से आपको ऊपर यहाँ पर अमाउंट डाल देनी है और यहाँ पर bank account सिलेक्ट करना है और विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके बैंक में पैसा विड्रॉल हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप my11circle में बैंक ऐड कर सकते हो।